कि सबसे पहले जैश्री कृष्णा कि मैं आद आपको कि सुन्दरकान कब को पढ़ना थी है कि इसके बारे में बता हूं कि सुन्दरकान कि सबसे पहले तो ब्रह्म मूर्थ में यानि तीन से लेके पांच-बीस के बीच तक बड़े तुक्सर होता हूं तो बहुत ही ज़ादा हूं सबसे ज़यादा उस समय क्या हनुमान जी जगते हैं और देखते हैं कि कौन मेरी सेवा कर रहा है मैं फिर हम पढ़ सकते हैं जिश्री राम जी शयन करते हैं दो पर में 25 से लेके 14 बज़े तक पढ़ सकते है वह भी बहूध पढ़ सकते हैं रात ostr ऑग़े बाद उब कि वह ऑभी बहुत सरुतम है रात में पढ़ा हुआ तो बहुत ही ज्यादा सरवस्रेष्ट है मतलब हर एक देवता की प्रसंता के लिए आप रात को आप कोई भी पाट कर सकते हैं जो भी सभी देवी देवता बहुत कुस होते हैं रात को जो पुझा करते हैं क्योंकि भगवान सेरी कर्ष्ण गीताम का है रात में ज्यानी जगते हैं और दिन में अज्यानी सुन्दर कान पढ़ते हैं तो तीन समय है सुबै का तो सरवतम है पिर रात का बहुत अच्छा है जो भी मनो कामना हो जो ऐसी भी इच्छा हो वो आप सुन्दर कान पढ़ते सकते हैं मैं इसलिए बता रहा है क्योंकि मैंने अजमाया हुआ भी है और इसके बारे मैंने सुन भी रखा है कि एक लड़के के ऐसी नोकरी ने लगी थी तो उसने क्या है तीन बजे का चार बजे का नियम मना रखा था सुन्दरकांड पढ़ने का हनवान जी को नियम बहुत पसंद है आप नियम बना के सुन्दरकांड पढ़ोगे तो बहुत ज़्यादा और बहुत जल्दी फायदा है हनवान जी महाराच शीव जी के उतार है बहुत जल्दी खुश हो जाते हैं लेकिन सुन्दरकांड पढ़ने के कुछ नियम है यसे लाल प्रवती जोड़के तुलसा जी के पास पढ़ा जाए या राम मंदिर में पढ़ा जाए बहुत ज़्यादा कुस्ट अनुमान जी के आप गुलाव जमन का भोग लगा पढ़ने के बाद तुलसा जी पत्र अरपित करो फिर देखो आप चमतकार आपकी जो भी मनो कामना हो यह तो उसने यह उमर कैदी से होने वाली थी अनुमान चली से पढ़ी 108 भार फिर उसकी लगी 108 भार से जदा 200-200 पढ़ते ही रहा पढ़ते ही रहा बताओ बाकाइदा बरी हो क्या आगया उमर कैदी टलगी तो यह हनुमान जी के देखता है अनुमान जी आपको अगर यह जानक ज्यादा ज्यादा शेयर कीजिए और जो बगत हनुमान जी की शेवा करते हो उनके सामने उनके से शेयर जरूर करिए उनको बताईए और जो पढ़ाई करते हो उनके लिए तो हनुमान जी बहुत अच्छे है पढ़ाई करने वाले बच्चे हनुमान जी को बहुत ज्यादा प प्लब खेश नगोगोजार कैसी ज़िए लोगोग रीपोगोगोग लोगोगफ पैसी बाने भी जाने भी टोगगोगोगोग लोगगोगोगे हैं यूशागोगोगोगोगोगोग